गर्भावस्था में अमरूद खाने के फायदे और नुकसान के बारे में आज हम बात करेंगे। गर्भावस्था या प्रेगनेंसी एक महिला के जीवन का महत्वपूर्ण अवधि होती है और इस समय पर आहार का विशेष महत्व होता है। अमरूद या गावा एक पोषक फल है जो गर्भावस्था के दौरान कई फायदे प्रदान कर सकता है। आज हम इसके कुछ फायदे और कुछ नुकसान के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे अमरूद के फायदों के बारे में। अमरूद पोषक तत्वों से भरपूर होता है। अमरूद में vitamin C, vitamin A, vitamin B, fibre, folate और पोटेशियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये पोषक तत्व गर्भावस्था के दौरान माँ और बच्चे के विकास के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। कॉन्स्टिपेशन के इलाज में भी गावा बहुत अच्छा फल माना जाता है। गर्भावस्था में कब्ज या कॉन्स्टिपेशन एक आम समस्या हो सकती है। अमरूद में फाइबर की उपयोगिता होने के कारण इसका सेवन कॉन्स्टिपेशन को कम कर सकता है और और पाचन को सुधार सकता है। आयरन अब्जॉर्प्शन में भी ये बहुत फायदेमंद होता है। गर्भावस्था में महिलाएं अक्सर आयरन की कमी से पीड़ित होती हैं। विटामिन सी का प्रभाव आयरन की अब्जॉर्प्शन में मदद कर सकता है। अमरूद में विटामिन सी की अधिक मात्रा होती है, इसीलिए इसका सेवन आयरन की अब्जॉर्प्शन को बढ़ा सकता है। डिहाइड्रेशन का इलाज। गर्भावस्था में डिहाइड्रेशन एक सामान्य समस्या है। अमरूद में पानी की अधिक मात्रा होती है जो शरीर को हाइड्रेटेड रखता है और डिहाइड्रेशन से बचाता है। इम्यूनिटी को बढ़ावा। अमरूद में विटामिन सी की भरपूर मात्रा होती है जो इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है और संक्रमण से लड़ने की क्षमता को भी बढ़ाता है। अब हम अगर नुकसान की बात करें अमरूद से, तो कई महिलाओं को अमरूद से कुछ नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि कई महिलाओं को इससे प्रॉब्लम होती है, जैसे कि एलर्जी की प्रॉब्लम होना। कुछ महिलाएं अमरूद से एलर्जी का सामना कर सकती है। यदि आपको अमरूद खाने के बाद किसी तरह की एलर्जी या अनईजीनेस महसूस होता है तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इसमें शुगर कंटेंट ज़्यादा होता है। अगर किसी को जेस्टेशनल डायबिटीज़ है तो उन्हें भी अमरूद को कम खाना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर शुगर कंटेंट ज़्यादा होता है। गैस या एसिडिटी। अगर किसी महिला को गैस या एसिडिटी की प्रॉब्लम है, अमरूद खाने के बाद गैस या एसिडिटी का सामना करना पड़ रहा है, अगर आपको इस तरह की समस्या हो रही है तो अमरूद का सेवन कम कर सकते हैं या फिर दूसरे पोषक फलों का सेवन कर सकते हैं। यदि आपको अमरूद खाने से किसी तरह की कोई एलर्जी है या कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आपको अमरूद का सेवन अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके करना चाहिए, खासकर यदि आपके शरीर में किसी तरह की कोई भी समस्या हो रही है। Always consult with your health care provider before making significant dietary changes during pregnancy. तो फ्रेंड्स, अगर आपको अनईजीनेस महसूस हो रहा है, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो अपने डॉक्टर से अमरूद का सेवन करने से पहले ज़रूर कंसल्ट करें। अगर आपको कोई इस तरह की प्रॉब्लम नहीं है तो अमरूद बहुत ही फ़ायदेमंद फ्रूट माना जाता है प्रेगनेंसी के दौरान, तो आप इसको इजीली खा सकते हैं। आपका इससे संबंधित कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।